बॉलिवूर्ड एक्रेस आलिया भर्ट और रन्वीर कपूर की शादी के चर्चिस सुर्खियों में है हलाकि उनके पिता महिश भर्ट नहीं चाहते कि उनकी इतनी जल्दी शादी हो दरसल महिश भर्ट अपनी बेटियों को लेकर काफी पज़ेजे रहे और रहे अपनी बेटियों को अपनी आँखों से दूर नहीं होने देना चाहते इतना की नहीं महिश भर्ट नहीं चाहते कि आलिया अभी शादी करें और उनकी नजरों से दूर चली जाए एक एंटर्वियों के दौरान आलिया ने कहा कि मेरे पापा हमारी बहुत फिक्र करते हैं उनका बस चले तो वे कभी मेरी शादी ना होने दे आलिया ने कहा कि उनके पिता कभी कभी उन्हें बातरूम में बंद करने की भी धमकी देते हैं आलिया ने कहा शादी की बात आते ही वे कहते हैं कि वे मुझे बातरूम में बंद कर देंगे लेकिन अपनी आँखों से दूर नहीं जाने देंगे आलिया आगे बताते हैं कि पापा ने हमसे कहा कि हम कभी उनसे दूर नहीं जा सकते मैं हमारी शादी नहीं करना चाहते क्योंकि उन्हें डर है कि मैं उनसे दूर चली जाओंगी हालगी में आलिया भट ने अपना 28 वा बर्थडे सेलिब्रेट किया है इस बर्थडे पार्टी में बॉलिवोड के कई सितारे शामिल हुए आलिया की बर्थडे पार्टी का आयोजन फिल्म मेकर करन जोहर ने किया था इस पार्टी में दीपिका पादुकोन, आयान मुखर जी, अरजुन कपूर और मलाइका रोडा जैसी कई हस्तियों ने शिर्कत की इस पार्टी में उनके बॉयफरेंड और एक्टर रनवीर कपूर नहीं पहुँच पार, क्योंकि वो इन दिनों कोरोना पॉजिटिव है वर्क फरेंड की बात करें तो आलिया जल्द की फिल्म ट्रपल आर में नज़र आएंगी इस फिल्म में आलिया भट का फर्स्ट लोग सामने आ गया है इस फिल्म में ये एक्टर सीता के किरदार में दिखेंगी जो तस्वीर सामने आए हैं उसमें सीता के लोग में आलिया इतनी दंदार दिख रखी है कि फिल्म के लिए लोगों के मन में उच सुक्ता और बढ़ जाएगी इस फिल्म को बाहु मुली फिल्म डिरेक्टर ऐसे से राजा मौली डिरेक्टर कर रखी है सीता के किर्दार में उनका ये लोग साधार्र होते हुए भी बहुत दमदाग है पबलिक निउस डेस्क देश और दुनिया के खबरों के लिए जुड़े रहिए पबलिक निउस के साथ